So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की यानी कि 21 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका तो उत्तर होगा राकेश पाल। तो राकेश पाल ये इंडियन कोस्ट गार्ड के अभी 25वें नंबर के डायरेक्टर जनरल बन गए। आप पूछोगे इन्होंने किनका स्थान लिया, तो आंसर होगा वीरेंद्र सिंह पठानिया का। देखो, भारतीय तटरक्षक बल की बात करें, स्थापना होती है 1978 में और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसका आदर्श वाक्य है वयम रक्षाम, यानी कि हम रक्षा करते हैं। और पूछा जाए कि किस समिति की सिफारिश पे स्थापना होती है इसकी, तो रुस्तम जी समिति। और इंडियन कोस्ट गार्ड डे आप मनाते हो 1 फरवरी को। वैसे हमारे नेवल चीफ हैं R Hari Kumar, air chief marshal हैं विवेक राम चौधरी और आर्मी चीफ हैं मनोज पांडे। लेकिन अभी कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स में मैं आपको रिवाइज कराऊं तो अभी सीबीआई के डायरेक्टर बने हैं प्रवीण सूद, और प्रवीण ही से ही एक और नाम है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, ये अभी मुख्य सतर्कता आयुक्त बने। और Ravneet Kaur competition commission of India, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष बनी। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए कि विश्व का सबसे बड़ा कार्यालय भवन भारत के किस राज्य में स्थापित हुआ? तो आंसर होगा गुजरात में। तो भारत की जो डायमंड सिटी है यानी कि सूरत, वहीं पे दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय परिसर ये बन गया है। हम बात कर रहे हैं सूरत डायमंड बॉर्स की, जो कि पैंसठ हजार से अधिक हीरा व्यापारियों के लिए वन स्टॉप शॉप है। इसका एरिया ही इतना बड़ा है, कितना बड़ा है? 7.1 मिलियन वर्ग फुट इसका एरिया है। और इस तरह से इसने विश्व के सबसे बड़े कार्यालय के रूप में अमेरिकी सुरक्षा विभाग के पेंटागन कार्यालय परिसर को पीछे छोड़ दिया है। अगर पूछोगे इसको बनाने में लागत कितनी आई होगी, तो 3000 करोड़ रुपए से भी ज्यादा इसको बनाने में लागत आई है। और इसके वास्तुकार आर्किटेक्चर का नाम भी बता दूं मैं आपको, मनित रस्तोगी इसके आर्किटेक्चर है। और सूरत को हम डायमंड सिटी कहते हैं ना, इसको डायमंड सिटी ऐसे ही नहीं कहते। विश्व के 90% हीरों को अंतिम रूप यहीं पे दिया जाता है। मतलब अगर आप ऐसे देखो विश्व के 15 हीरे हैं तो उसमें से 14 हीरे यहीं पे बन रहे हैं। अच्छा, मुझे एक प्रश्न का उत्तर दो, अभी विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो कहाँ हुआ? तो आंसर होगा वाराणसी में। वैसे आप जानते हो विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम ये भारत में ही मिलेगा आपको, गुजरात में, गुजरात के अहमदाबाद में मोटेरा स्टेडियम जो है। लेकिन बात तो यहाँ पे गुजरात की है, तो ये रहा मैप में गुजरात। देखो गुजरात की कैपिटल गांधीनगर हो गई, जो कि कॉन्स्टिट्यूएंसी है, निर्वाचन क्षेत्र है हमारे गृह मंत्री अमित शाह का। मुख्यमंत्री कौन हो गए? भूपेंद्र पटेल हो गए, गवर्नर है आचार्य देवव्रत। और भारत का कौन सा राज्य है जिसकी सबसे लंबी तटीय सीमा रेखा है? तो आंसर होगा गुजरात। और विश्व में सबसे लंबी, अ, समुद्री तटीय सीमा रेखा ये कनाडा की है। अगर आपसे पूछे देश का पहला इलेक्ट्रिक सिटी कौन सा है, तो केवड़िया है। ये वही केवड़िया है जहां पे आपको याद होगा दुनिया के सबसे ऊंची मूर्ति है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की केवड़िया में, नर्मदा नर्मदा नदी के किनारे साधु बेट द्वीप पर। और इसके वास्तुकार थे राम वी सुतार। और भारत में यूनेस्को की चालीसवें विश्व धरोहर स्थल ये धोलावीरा है, गुजरात में आपको मिलेगी, जो कि एक हड़प्पा सभ्यता का स्थल है। इसका स्थानीय नाम है कोटड़ा दा टिम्बा। और यूनेस्को में भारत के दो शहर भी शामिल हैं, एक अहमदाबाद है और एक जयपुर है। अभी आपको याद हो तो गुजरात सरकार ने अंत्योदय श्रमिक सुरक्षा योजना शुरू की थी। अभी गुजरात के माता नी पछेड़ी को जीआई टैग मिला था और भारत का शीर्ष निर्यातक जिला बना है जामनगर। उसके अलावा भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव ये गुजरात का मोढेरा गांव है। और सेमीकंडक्टर पॉलिसी को लॉन्च करने वाला पहला राज्य भी गुजरात है। बालिका पंचायत का सफल आयोजन हुआ गुजरात के कुनरिया गांव में और 2022 में 36वें नेशनल गेम्स ये गुजरात में हुए थे, तो अभी 2023 में थर्टी सेवेंथ नंबर के होंगे गोवा में। और प्रधानमंत्री जी ने कहाँ पे दुनिया का पहला सीएनजी टर्मिनल का शिलान्यास किया था? गुजरात के में। और गति शक्ति पोर्टल को लॉन्च करने वाला पहला राज्य गुजरात है। वैसे रेल यूनिवर्सिटी है वडोदरा में, जिसका नाम गति शक्ति यूनिवर्सिटी कर दिया गया और इसके अभी पहले चांसलर बने थे अश्विनी वैष्णव, जो कि हमारे रेल मंत्री हैं। और भारत की पहली स्टील सड़क बनी है सूरत में। सूरत में बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन भी बनेगा। और प्रधानमंत्री जी ने देश का पहला भूकंप स्मारक स्मृति वन का उद्घाटन कहाँ किया? गुजरात के भुज में। और गुजरात के लोथल में भारत का पहला समुद्री संग्रहालय भी बनेगा। तो गुजरात से ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी मैंने आपको बताया, इनको भी ध्यान रखना। हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किस भारतीय मूल की स्कूली छात्रा ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा मोक्ष रॉय। तो भारतीय मूल की सात साल की एक बच्ची है मोक्ष रॉय, उनका नाम है, जिनको पर्यावरण की मदद करने में उनके उत्कृष्ट प्रयासों के लिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। मोक्ष रॉय, इन्होंने माइक्रोप्लास्टिक प्रदूषण के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र स्थिरता पहल के लिए स्वेच्छा से काम करना शुरू कर दिया था जब वे केवल मात्र तीन साल की थी, और अब उन्हें दुनिया की सबसे कम उम्र की स्थिरता वकील के रूप में मान्यता प्राप्त है। बाकी ब्रिटिश प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार की बात करें तो ये एक राष्ट्रीय सम्मान है जो उत्कृष्ट स्वयंसेवकों को दिया जाता है जो अपने समुदायों में बदलाव ला रहे हैं। और ये पुरस्कार 2010 में तत्कालीन प्रधानमंत्री रहे डेविड कैमरन के द्वारा शुरू किया गया था। आप जानते हो राज, राजिंदर सिंह धट का नाम आपने सुना होगा अभी। अभी ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड से इनको सम्मानित किया था। और doctor M N Nand Kumar Britain का member of the order of British Empire सम्मान मिला था इनको, इसी साल की बात है। और हरि बालकृष्णन 2023 का मार्कोनी पुरस्कार इनको मिला था। तो ये नाम न्यूज में थे जो मैंने आपको रिवाइज करा है, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा प्रोफेसर थल्लापिल प्रदीप। तो आईआईटी मद्रास में रसायन विज्ञान विभाग यानी कि केमिस्ट्री डिपार्टमेंट के प्रोफेसर थल्लापिल प्रदीप को प्रतिष्ठित एनी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये इस साल इस पुरस्कार का पंद्रहवां संस्करण है। आपको बता दूं, प्रोफेसर थल्लापिल प्रदीप इन्हें शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार भी मिल चुका है। और ये जो एनी पुरस्कार है ना, एक्चुअल में तीन कैटेगरी में दिया जाता है। ऊर्जा संरक्षण की कैटेगरी में, ऊर्जा सीमाएं और उन्नत पर्यावरण समाधान की कैटेगरी में। तो इनको किस कैटेगरी में ये पुरस्कार मिला है? तो इन्हें उन्नत पर्यावरण समाधान के लिए ये पुरस्कार मिला है। बाकी जो अलग कैटेगरी और उसमें तो अंग्रेजों को मिला है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम के हिसाब से। हमारे एग्जाम के लिए अगर ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है तो इन्हीं का नाम इंपॉर्टेंट है, प्रोफेसर थल्लापिल प्रदीप। बाकी इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 अभी बाल श्रम उन्मूलन के लिए दिया गया ललित नटराजन को। यंग यूरोलॉजिस्ट पुरस्कार मिला है डॉक्टर नित्या अब्राहिम को और संगीत कलानिधि पुरस्कार मिला है बॉम्बे जयश्री को। ध्यान रखना ये नाम, पढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट ये कहाँ पे स्थापित की जाएगी? तो आंसर होगा गुजरात में। तो अभी देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट ये गुजरात में स्थापित होगी। गुजरात में कहाँ? गुजरात के मेहसाणा जिले के जोताना तालुका के कटोसन और जातुरा में। और इसके लिए गुजरात सरकार ने लंदन स्थित एक कंपनी है वन वेब, उसके साथ समझौता किया है। और उद्देश्य क्या है इसका? तो सरकार सहित विभिन्न क्षेत्रों को किफायती कनेक्टिविटी प्रदान करना और देश भर में सस्ती दरों पर निरंतर और सुरक्षित सैटेलाइट इंटरनेट पहुंच प्रदान करना इसका उद्देश्य रहा है। वन वेब कंपनी की भी बात कर ले तो ये 648 सैटेलाइट वाली एक low earth orbit satellite company है। मतलब इसके टोटल कितने सैटेलाइट्स हैं जो कि लोअर अर्थ ऑर्बिट में प्रेजेंट हैं, तो आंसर होगा 648। ये लंदन की एक कंपनी है, इसका मुख्यालय लंदन में है। और इस कंपनी का उद्देश्य क्या है, इसका लक्ष्य क्या है? वैश्विक संचार यानी कि ग्लोबल कनेक्टिविटी नेटवर्क स्थापित करना। आपको याद होगा एक Current Affairs का प्रश्न, इसरो ने वन वेब के 36 सैटेलाइट्स को लॉन्च किया था इसी साल के स्टार्टिंग में कि अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट है, नाम है निसार, इसको इसरो ने किसके साथ मिलकर बनाया? तो आंसर होगा नासा के साथ। और अभी इसे भारत से लॉन्च किया जाएगा। बाकी गुजरात के बारे में आपको बता ही चुका हूं, तो अभी हम बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल का महानिदेशक किसे बनाया गया? तो आंसर होगा मनोज यादव को। तो हरियाणा के पूर्व डीजीपी रहे मनोज यादव, इनको आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का महानिदेशक अभी बनाया गया है। वे किनका स्थान लेंगे? संजय चंद्र का स्थान लेंगे। बाकी नैसकॉम के नए चेयरमैन बने अनंत माहेश्वरी, एलआईसी के चेयरमैन बने सिद्धार्थ मोहंती और टीसीएस के सीईओ बने के कृतिवासन। हमारे रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव हैं। और पहले रेल मंत्री कौन थे? जॉन मथाई। ध्यान रखना ये, बढ़ते आगे।
चलिए फिर बताइए, हाल ही में थ्रू द ब्रोकन ग्लासेस नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा टी एन सेशन। तो भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त रहे टी एन सेशन ने ये बुक लिखी है, जिसका नाम है थ्रू द ब्रोकन ग्लास। इसमें 1990 से उन्नीस तक चीफ इलेक्शन कमिश्नर के रूप में उनके कार्यकाल को बताया गया है। वैसे उनका निधन तो 2019 में ही हो चुका है और उनके निधन के चार साल बाद अब इस बुक को प्रकाशित किया जा रहा है। और एक और बुक है जो इन्होंने लिखी थी, जिसका नाम भी मैं आपको बता दूं, undocumented wonder the making of the great Indian election, ये बुक भी टी एन सेशन ने लिखी थी। और चलो बताओ आप, हमारे वर्तमान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है और कौन से नंबर के हैं? ये आपके लिए होमवर्क प्रश्न हो गया। बाकी तो अभी Vinod Mankara prism the ancestral abode of rainbow नाम की बुक लिखी इन्होंने, और देवाशीष चटर्जी ने कृष्णा द सेवेंथ सेंस नाम की बुक लिखी, और Anita Bharat Shah colours of devotion नाम की बुक लिखी है इन्होंने। तो ये ध्यान रखना, आप पढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में राग प्रकाश नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा डॉक्टर ओम प्रकाश कौल ने। तो एक्चुअली में अभी हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू, उन्होंने इस बुक को लॉन्च किया है, जिसका नाम है राग प्रकाश, और इसे लिखा है डॉक्टर ओम प्रकाश कौल ने। तो ये बुक रागों का एक विशेष समूह का कलेक्शन है, मतलब संगीत से संबंधित है ये बुक। और अभी Abhishek Chaudhary Vajpayee the ascent of the Hindu right 1924 to 77 नाम से बुक लिखी, Rupa Pai the Yoga Sutra for children नाम से बुक लिखी, और अभय के नालंदा नाम से बुक लिखी है इन्होंने। तो ये भी ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए, अभी हाल ही में किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने हंगरी में सुपर जी एम ग्रैंड मास्टर शतरंज टूर्नामेंट को जीत लिया? तो आंसर होगा आर प्रज्ञानानंद। तो 17 साल के भारतीय चेस ग्रैंड मास्टर हैं आर प्रज्ञानानंद। इन्होंने हंगरी में सुपर ग्रैंड मास्टर शतरंज टूर्नामेंट 2023 को जीत लिया है। आपको बता दूं, 2016 में 10 साल की उम्र में वे इतिहास में सबसे कम उम्र में अंतर्राष्ट्रीय मास्टर का खिताब इन्होंने जीता था। फिर 2022 में विश्व चैंपियन मैग्नस कार्लसन जो कि नॉर्वे से हैं, उनको हराने वाले ये तीसरे भारतीय बने थे। वैसे वर्ल्ड चेस डे हम मनाते हैं कब? अभी मनाया 20 जुलाई को। और हमारे पहले ग्रैंड मास्टर कौन है? विश्वनाथ आनंद है। चेस को रेगुलेट करने वाली बॉडी है फिडे, जिसका हेडक्वार्टर है लुजेन स्विट्जरलैंड में, और उसने वाइस प्रेसिडेंट बनाया था अभी विश्वनाथ आनंद को। और वैसे हमारी पहली महिला चेस प्लेयर का नाम क्या है? एस विजयलक्ष्मी है। और एक स्टैटिक प्रश्न मैं आपको कई बार यहाँ से बताता हूँ कि जो आपका चेस बोर्ड होता है उसमें पूछा जाता है कि नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने होते हैं उसमें, तो आंसर होगा डायरेक्ट याद रखना 204 आंसर होगा इसका। उसके अलावा एक Current Affairs का प्रश्न हो गया कि भारत में पहली बार चेस एकेडमी कहाँ खुलेगी, तो भुवनेश्वर में। और पिछले साल जो चौवालीसवां फिडे चेस ओलंपियाड हुआ था, पहली बार भारत में हुआ था, वो चेन्नई में हुआ था और उसका शुभंकर मैस्कोट है थम्बी।
उसको उज्बेकिस्तान ने जीता था। तो ये पॉइंट्स यहाँ से याद रखना, आप पढ़ते हैं आगे। फिर बताइए कि कौन सी भारतीय कंपनी यूके में इलेक्ट्रिक व्हीकल बैटरी फैक्ट्री स्थापित करेगी? तो आंसर होगा टाटा। तो टाटा ग्रुप ये यूके में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए बैटरी फैक्ट्री लगाएगा, बैटरी फैक्ट्री। और इसके लिए कितना निवेश करेगा ये? 42,000 करोड़ रुपए से भी ज्यादा। तो टाटा के इस इलेक्ट्रिक व्हीकल बैटरी प्लांट की कैपेसिटी होगी 40 गीगावाट आवर। अच्छा, इलेक्ट्रिक व्हीकल जो चलते हैं वो बैटरी से चलते हैं, और कौन सी बैटरी, उसके लिए कौन सा एलिमेंट चाहिए? लिथियम। और अभी लिथियम के भंडार कहाँ पे पाए गए थे? भारत में बात कर रहे हैं तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर में। और यूं बताओ कि कौन सा राज्य 2030 तक सरकारी विभागों में 100% इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रयोग का लक्ष्य रखने वाला पहला राज्य बना? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। और अभी भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित पर्यटक नाव का नाम क्या है जिसे केरल में लॉन्च किया था? सूर्यांशु। और भारत में केंद्र सरकार की जो एक योजना है इलेक्ट्रिक व्हीकल को बढ़ावा देने के लिए, उस योजना का नाम क्या है? फेम योजना है, 2015 में आई थी ये। और आपको बताइए भारत की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी ये गुजरात की केवड़िया है। अब आप जिस चीज का सबसे बेसब्री से इंतजार कर रहे हो वो आपके सामने आने वाली है। फटाफट सीरीज में आज हम क्या करने वाले हैं, थंबनेल में आपने देख लिया होगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित जो भी प्रश्न 2023 में आपने पढ़े थे उसमें से छांट करके टॉप 10 क्वेश्चन में आपके लिए लेकर के आया हूं, वो मैं आपको रिवाइज कराऊंगा। लेकिन आपको मेरा तरीका पता है, रिवीजन से पहले मैं आपका टेस्ट लूंगा। तो इंग्लिश और हिंदी में शीट आपके सामने आएगी, वीडियो को पॉज करना, आराम से उनके उत्तर भरने की कोशिश करना। ये Current Affairs के प्रश्न है सारे, तो Current Affairs अगर आपने ध्यान से पढ़ा है तो उत्तर लगा दोगे, ध्यान से नहीं पढ़ा, चीजों को बार बार रिवाइज नहीं किया तो आप उत्तर नहीं लगा पाओगे, सीधी सी बात है। तो इससे एक चीज तो ये आपको पता लग जाएगी कि आप कितने गहरे पानी में हो, कितना आप अपने आप को बेवकूफ बना रहे हो, ये सब अभी सामने आ जाएगा। और फिर उसके बाद मैं तो आपको रिवाइज कराऊंगा ही सही। तो अगर आपको चीजें समझ में आ जाए कि हाँ अभी समय बाकी है तो चीजों को रिवाइज करना चालू कीजिए। देखो हमारा सेशन अगर पसंद आता है, मैं बहुत मेहनत करता हूँ आपके लिए, अगर पसंद आता है तो मैं आपसे बिल्कुल रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ में प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करें। लेकिन उससे भी बड़ी बात मैं दिल से कह रहा हूँ कि अगर आप रिवाइज नहीं करते हो तो रिविजन करना चालू करो, क्योंकि अगर आप देखोगे भी 10 में से किसी के 5 सही है, किसी के 4, किसी के 6 सही है, तो वो 4 गलत क्यों हो रहे हैं, 3 गलत क्यों हो रहे हैं? मान लो ये 3 के 3 किस्मत खराब निकली है, 3 के 3 प्रश्न ही आपके एग्जाम में आ जाए तो फिर तो गए ना। तो रिविजन करो। मैं Quiz अपलोड कर रहा हूँ, Quiz लगाओ, 2-2 मिनट में Quiz लगा के फ्री हो जाओगे, 2 मिनट तो निकालो। चलो अब ये रही शीट आपके सामने, आपने उत्तर लगा लिए होंगे, अब मैं आपको उत्तर बताता हूँ। तो इस प्रश्न में आपसे पूछा विश्व का पहला मीथेन ईंधन वाला अंतरिक्ष रॉकेट यह भी किसने लॉन्च किया? तो आंसर होगा चाइना ने। इस रॉकेट का नाम क्या था? जूके टू, और चाइना ने इसको लॉन्च किया था, याद रखना।
अगला प्रश्न पूछा कि चंद्रयान थ्री को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा G S L V mark three M four, या इसी का दूसरा नाम है L V M three M four. इसे बाहुबली रॉकेट या फैट बॉय के नाम से भी जाना जाता है, ये ध्यान रखना। चंद्रयान थ्री ये एक मून मिशन है और इस बार इसकी लागत आई है 615 करोड़ रुपए। अभी इसको 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया हमने श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से। और अगर ये चांद पे सक्सेसफुली हम उतरते हैं, अगस्त में पता लगेगा, अगस्त में उतरेगा ये। और इस बार तो पूरी उम्मीद है, पिछली गलतियों से भी हमने सीखा, हम सफल ज़रूर होंगे। और इस तरह से चांद पे उतरने वाले हम अमेरिका, रशिया और चाइना चाइना के बाद चौथे देश बन जाएंगे विश्व के। लेकिन हम कहाँ पे उतर रहे हैं? हम चांद के दक्षिणी क्षेत्र में उतर रहे हैं, जहाँ पे बहुत अंधेरा है, बहुत ठंड है। तो वहां पे उतरने वाले आप देखोगे तो हम दुनिया के पहले देश बनेंगे। दोनों में फर्क है। अगला प्रश्न है, गूगल के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट का नाम क्या है? तो आंसर होगा बार्ड। और इसने किसको काउंटर करने के लिए इसको लॉन्च किया था? एक अमेरिकी कंपनी ओपन एआई, उसको उसका एक है चैटबॉट जिसका नाम है चैट जीपीटी। और इसी तरह से रशिया ने भी लॉन्च किया था गीगा चैट, उसका नाम है। अगला प्रश्न है, भारत में समुद्री क्षेत्र को मजबूत करने के लिए अभी क्या लॉन्च किया गया था? तो सागर संपर्क नाम से differential global navigation satellite system को लॉन्च किया गया था। किसने लॉन्च किया था? हमारे शिपिंग मंत्री सर्बानंदा सोनोवाल ने। और इसको लॉन्च करने का उद्देश्य है नाविकों को सुरक्षित रूप से नेविगेट करना। अगला प्रश्न आपसे पूछा, यूक्लिड स्पेस टेलीस्कोप को किसने लॉन्च ने लॉन्च किया? तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने। और यूक्लिड कौन थे? या यूक्लिड को ही फादर ऑफ ज्योमेट्री ज्यामिति के पिता कहा जाता है यूक्लिड को ही, तो उन्हीं के नाम पे इस टेलीस्कोप का नाम रखा इन्होंने। और जेम्स वेब टेलीस्कोप को लॉन्च किया था नासा ने। अच्छा, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक आर्क कहाँ पे खोजा? उड़ीसा में खोजा। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया स्थापना होती है 1851 में, हेडक्वार्टर है कोलकाता में और अध्यक्ष अभी नए बने जनार्दन प्रसाद उनका नाम है। अगला प्रश्न पूछा, आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला भारत कौन सा देश बना? सत्ताईसवां देश बना। आर्टेमिस मिशन तो इंसानों को चंद्रमा पर उतारने वाला ये मिशन है नासा का। अगला प्रश्न है, इसरो ने दूसरी पीढ़ी के पहले उपग्रह N V S zero one को किस रॉकेट से लॉन्च किया? तो आंसर होगा G S L V F twelve. कहाँ से? श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। देखो इसरो की भी बात करें, स्थापना होती है 15 अगस्त 1969, बंगलुरु में मुख्यालय, अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ। और डेली अब अगर आप हमारा Current Affairs का लेक्चर देख रहे होंगे तो आप ध्यान देना, ये जो फटाफट सीरीज में Current affairs के अलग अलग टॉपिक मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ, हम रिवीजन कर रहे हैं। बेसिकली आपका टेस्ट भी हो रहा है और टेस्ट के बाद मैं आपको उनका रिवाइज भी करा रहा हूँ। तो आप देखेंगे थोड़ा सा, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन बता के आंसर नहीं बता रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ उसके आगे पीछे की हल्की फुल्की चीजें आपको बता दूं मैं, ताकि आपको वो प्रश्न याद रहे। जैसे अगला प्रश्न क्या है, दुनिया के सबसे बड़े रॉकेट जिसका नाम है स्टारशिप, इसको किसने लॉन्च किया था? स्पेस एक्स ने, पर ये लॉन्च के समय फट गया था। अगला है, इसरो ने किस देश के टेलियोस टू उपग्रह को लॉन्च किया था? तो ये है सिंगापुर का। इसको हमने लॉन्च किया था P S L V C पचपन रॉकेट से। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर के बताओ, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ये आपके क्वेश्चंस थे, आपका टेस्ट हुआ, दस में से कितने प्रश्न आपके सही रहे? ईमानदारी से बताओ कि कितना स्कोर किया आपने, और उतनी ईमानदारी के साथ इसे अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करना। अब मैं आपको कल के Current Affairs का भी क्विक रिवीजन कराऊंगा। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा था कि अभी ब्रेन डे कब मनाया गया, तो आंसर होगा 22 जुलाई को। फिर आपसे पूछा अभी बैडमिंटन में किस पुरुष खिलाड़ी ने सबसे तेज हिट का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? सात्विक साईराज रंकी रेड्डी। फिर आपसे पूछा सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष बने नीरज अखोरी। फिर आपसे पूछा अभी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा? अस्सीवें स्थान पर, टॉप पे सिंगापुर है। फिर आपसे पूछा बोनालू महोत्सव इसका संबंध किस राज्य से है, तो आंसर होगा तेलंगाना। फिर आपसे पूछा विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में भारत ने टोटल मेडल जीते 10। फिर आपसे पूछा किसने स्वच्छता पखवाड़ा पुरस्कार 2023 में पहला पुरस्कार जीता, तो सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड ने। फिर आपसे पूछा बिम्स्टेक की पहली विदेश मंत्रियों की बैठक का आयोजन ये कहाँ किया गया, तो आंसर होगा बैंकॉक में। फिर आपसे पूछा ओमान चांडी का निधन हो गया, वे किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? केरल के। फिर आपसे पूछा चचिन चराई महोत्सव का मनाया गया, तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश में। तो ये लीजिए कल के Current Affairs का भी हमने क्विक रिवीजन कर लिया, और सेशन पसंद आया और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो ज़रूर कर देना, और दोस्तों के साथ में जो भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप होता है या फेसबुक ग्रुप होता है, टेलीग्राम पे कोई ग्रुप है तो वहाँ पे शेयर ज़रूर करना। अब होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2023 की थीम क्या रही, तो आंसर होगा it's time for wetlands restoration. आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब यह रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।